पूरी स्क्रिप्ट तैयार थी, नीतीश कुमार को इस्तीफा देना था। चैनलों के ऊपर खबर चल चुकी थी कि नीतीश कुमार शाम को इस्तीफा देने जा रहे हैं और हम लोग भी इंतजार करते करते शाम बीती और शाम के बाद में रात भी हो गई, लेकिन नीतीश कुमार का इस्तीफा नहीं हो पाया। तो क्या माना जाए कि तेजस्वी यादव ने पेंच फंसा दिया है और तेजस्वी यादव जो कह रहे हैं, ऐलान कर रहे हैं कि बिहार में बड़ा खेला होने वाला है, बिहार का खेल अभी बाकी है, जो तेजस्वी यादव इस बात का ऐलान कर रहे हैं वो ऐलान नीतीश कुमार के इस्तीफे की स्क्रिप्ट के ऊपर भारी पड़ गया है। और नीतीश कुमार के इस्तीफे की पटकथा जो लिख दी गई थी अब वो धरी की धरी रह गई है। आज पूरा दिन मैं बिहार में मौजूद रहा। कल कुछ बिहार में था, पश्चिम बंगाल में, और वहां से 14 घंटे का सफर तय करके, क्योंकि अब बड़ी खबर बिहार की बन गई थी, तो भारत जोड़ो न्याय यात्रा की कवरेज को छोड़ करके मैं बिहार आया, पटना, और यहां से दिन भर का सियासी घटनाक्रम आपको दिखाता रहा। और शाम को तकरीबन तकरीबन यह साफ हो गया था, माना जा रहा था कि नीतीश कुमार आज शाम को इस्तीफा दे देंगे और कल सुबह उनकी शपथ हो जाएगी। और इतनी आसानी से वो लगातार करते भी रहे हैं, इधर से उधर, उधर से इधर, जब वो पलटी मारते हैं तो इसी तरह से करते हैं। लेकिन इस बार पेच फंस गया है, इस बार मामला इतना आसान दिखाई नहीं दे रहा है। और इस बार तेजस्वी यादव ने जो बात अपने विधायकों से बैठक के दौरान कही, वो बात सच साबित होती हुई दिखाई दे रही है और नीतीश कुमार आज देर शाम तक इस्तीफा नहीं दे पाए। अब जो बड़ी खबर है वो बड़ी खबर यह है कि नीतीश कुमार चट मंगनी पट ब्याह, उस तरह से इस्तीफा और समर्थन दोनों देंगे। अब ये चट मंगनी और पट ब्याह ये क्यों होता है आप खूब जानते हैं। चट मंगनी और पट ब्याह किस प्रेशर में और किस तरह से किया जाता है, वरना हर कोई चाहता है कि मेरी शादी खूब धूमधाम से हो, मेरी शादी में खूब मेरे यार दोस्त आए, खूब नाचे, खूब गाएं और खूब धाम धूमधाम से मेरी शादी हो। लेकिन चट मंगनी और पट ब्याह का जो सिस्टम है वो कब और क्यों कैसे होता है वो तो आप बखूबी जानते होंगे कि लड़की के ऊपर जब प्रेशर हो या लड़के के ऊपर प्रेशर हो और फिर उसके बाद में कैसे जो है वो बिचौलिए वो आकर के दोनों परिवारों के ऊपर प्रेशर बनाते हैं, वो आप बखूबी सब कुछ जानते हैं। तो अब बताया यह जा रहा है कि नीतीश कुमार चटमंगनी पट ब्याह के फॉर्मूले से कल एक हाथ से दो लिफे दो लिफाफा लेकर के वो राजभवन के अंदर जाएंगे और एक लिफाफे के अंदर उनका इस्तीफा होगा और दूसरे लिफाफे के अंदर उनका और bjp विधायकों के समर्थन का पत्र होगा और वो दोनों राज्यपाल को सौंपेंगे। एक तरफ वो इस्तीफा देंगे और दूसरी तरफ उनके समर्थन का लिफाफा वो सौंप देंगे। तो यानी जो पर्ची वाली सरकार है, वो पर्ची वाली सरकार यहां पर भी पर्ची दे रही है। लेकिन ये क्या वाकई बस इतनी भर कहानी है जो दिख रही है, या हमें जो दिखाई जा रही है, या इसके पीछे भी कुछ कहानी है? दरअसल नीतीश कुमार की जो छवि है वो पूरी तरह से मिटियामेट होती हुई नजर आ रही है। और इस बात को मैं जब यहां पर बिहार में हूं, पटना में हूं, तो इस बात को महसूस कर पा रहा हूं, इस बात को सुन पा रहा हूं। लोग कह रहे हैं कि अगर गाय की पूंछ पकड़ोगे तो गाय नदी पार करा देगी, लेकिन अगर भैंस की पूंछ पकड़ोगे तो भैंस बीच रास्ते में डुबो देगी। ये मेरे शब्द नहीं है। आज सुबह सुबह जब मैं आ रहा था तो मैं एक ढाबे पर रुका और ढाबे पर नाश्ता किया और उस ढाबे पर बिहार के लोगों ने इस बात को कहा कि ये पलटू चाचा है, इस पलटू चाचा का भरोसा नहीं है। मेरे शब्द नहीं है, गांव के लोगों के शब्द हैं। बिहार के लोग इस बात को कह रहे हैं कि पलटू चाचा है और अगर गाय की पूंछ पकड़ी होती लालू प्रसाद ने तो गाय की पूंछ नदी पार करवा देती, लेकिन भैंस की पूंछ पकड़ ली और वो भैंस की पूंछ, वो भैंस की पूंछ बीच रास्ते में डुबोने जा रही है। लेकिन क्या वाकई तेजस्वी यादव डूबने जा रहे हैं या तेजस्वी यादव तैरने की तैयारी पूरी कर चुके हैं? ऐसा लगता है कि तेजस्वी यादव ने भी पूरा प्लान किया है और इसीलिए सुबह जो उनका बयान निकल करके सामने आया था कि इस बार, इस बार आसानी से नहीं होने देंगे। इस बार इतनी आसानी से जब आप एक घंटे के अंदर अंदर पूरा खेल खत्म कर देते हो, उस तरह से इस बार नहीं होगा कि जाओ और शपथ लेकर के वापस आ जाओ और फिर उसके बाद काम शुरू कर दो। इतनी आसानी से इस बार नहीं होगा। इस बार तख्ता पलट और ताजपोशी वो इतनी आसानी से नहीं होगी, तेजस्वी यादव का बयान था। लेकिन दूसरी बड़ी बात, दूसरी बड़ी बात और वो ये कि बैठक के अंदर क्या फैसला हुआ है और उस बैठक में ऐसा क्या फैसला लिया गया है जो खबर, जो भनक नीतीश कुमार के खेमे तक, जो भनक bjp के खेमे तक चली गई है और उसके बाद में आज इस्तीफा नहीं हो पाया। आज शाम को नीतीश कुमार अश्विनी चौबे के साथ मंदिर में दिखाई दिए, तो यानी बातें इतनी आगे तक बढ़ गई है, तो फिर आज इस्तीफा देने में दिक्कत क्या थी? अब इसको आप दो तीन तरीके से समझ सकते हैं। आज सबसे पहले आप इसको समझने के लिए कि आखिरकार नीतीश कुमार का इस्तीफा क्यों नहीं हुआ, इसको समझने के लिए आपको तेजस्वी का आज का बयान देखना चाहिए। तेजस्वी का बयान जो बैठक के अंदर उन्होंने अपने विधायकों को कहा, संकेत दिया, अपने विधायकों को एक संदेश दिया, उसको समझ लेंगे तो फिर आपको समझ में आ जाएगा कि आखिरकार कैसे नीतीश कुमार भतीजे के आगे फंस गए और नीतीश कुमार इस्तीफा देने की जगह अब रोकने के लिए विचार करने लगे हैं। जरा बयान देखिए आप, तेजस्वी यादव का यह बयान लंबा चौड़ा बयान है। तेजस्वी यादव ने बैठक के दौरान कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हमारे आदरणीय थे, हैं और रहेंगे। कितनी बड़ी लाइन, एक लंबी लकीर, एक लंबी लकीर खींचने का काम किया तेजस्वी यादव ने कि नीतीश कुमार जी, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी हमारे आदरणीय थे, हैं और रहेंगे और कई चीजें उनके नियंत्रण में नहीं है। बेचारगी, लाचारी, बेबसी नीतीश कुमार की दिखाई जा रही है कि कई चीजें उनके नियंत्रण में नहीं है। महागठबंधन में राजद के सहयोगियों, सहयोगी दलों ने हमेशा मुख्यमंत्री का सम्मान किया। मुख्यमंत्री मेरे साथ मंच पर बैठते थे और पूछते थे 2005 से पहले बिहार में क्या था, मैंने कभी प्रतिक्रिया नहीं दी और अब और भी लोग हमारे साथ में हैं। जो काम दो दशकों में नहीं हो पाया वह काम हमने कम समय में कर दिखाया, चाहे वह नौकरी की बात हो, जाति जनगणना की बात हो, आरक्षण बढ़ाना हो आदि। बिहार में अभी खेल होना बाकी है। ये नीतीश कुमार का नहीं, तेजस्वी यादव का बयान है। और ये मैं क्यों कह रहा हूं जोर देकर के तेजस्वी यादव का बयान है, क्योंकि देखिए जब आपकी पारी लुट रही होती है या आपकी पारी बिखर रही होती है तो अक्सर लोग अपना संयम खो बैठते हैं। अक्सर लोग वो बौखला करके अपनी बौखलाहट के अंदर उल उजूल बयान देने लगते हैं। लेकिन तेजस्वी यादव ने आपा नहीं खोया। तेजस्वी यादव ने धैर्य बना करके रखा और बड़ी विनम्रता के साथ में, बड़ी हम्बल तरीके से उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जी हमारे आदरणीय थे, हैं और रहेंगे। यानी नीतीश को एक जरा सा भी, नाखून के जितना भी वो स्पेस देना नहीं चाहते हैं कि नीतीश कुमार कल को शहीद होने का ढोंग करें कि देखिए मेरे साथ तो ये किया गया, वो किया गया, ऐसा हुआ, वैसा हुआ, मेरी अंतरात्मा इसलिए ये कह रही है और वो कह रही है। नीतीश कुमार की स्क्रिप्ट को तेजस्वी भली भांति जानते थे और तेजस्वी ने इसीलिए वो बात कह दी कि कल को इसको काउंटर आप कैसे करोगे।
तो पहली बड़ी बात वो यहां पर नीतीश कुमार फंस गए और नीतीश कुमार जो बैकग्राउंड लेने की सोच रहे थे कि कुछ न कुछ कहा जाएगा, और आरजेडी जिस तरह से तेजी दिखा रही थी, आरजेडी ने जिस तरह से अपने विधायकों की बैठक बुलाई, तो ऐसे में आरजेडी के मत्थे पर दोष मढ़ दिया जाए कि हमने तो गठबंधन नहीं तोड़ा, ये गठबंधन उन्होंने तोड़ा है, आरजेडी ने तोड़ा है और आरजेडी अलग हुई है, इसमें से हम अलग नहीं हुए हैं। ये एक जो बैकग्राउंड वो लेने की कोशिश करने वाले थे वो नहीं हो पाया। और इसीलिए ये तस्वीरें जरा आप देखिए, जब तेजस्वी यादव का काफिला उनके घर से निकला, जो तेजस्वी यादव का सरकारी बंगला है उप मुख्यमंत्री का, वहां से निकल करके और वो काफिला राबड़ी देवी लालू प्रसाद यादव के घर पर बढ़ता है, उस वक्त मैं वहीं पर मौजूद था और बड़ी तेजी के साथ में तेजस्वी यादव का काफिला निकला। लेकिन इस समय महत्वपूर्ण बात यह है कि बैठक खत्म हो चुकी थी, विधायक करीब करीब तीन बजे बैठक खत्म होने के बाद दो घंटे ढाई घंटे की बैठक चली और विधायकों की बैठक खत्म होने के बाद विधायक निकल करके जा चुके थे, लेकिन तेजस्वी यादव वहीं पर मौजूद थे और तेजस्वी यादव करीब करीब आठ बजे अपने बंगले से निकलते हैं, सरकारी आवास से निकलते हैं और उसके बाद में वो लालू राबड़ी देवी के पास में, अपने माता-पिता के पास में उनके आवास पर जाते हैं। तो यानी यह माना जाए कि तेजस्वी यादव बैठ करके विधायकों के जाने के बाद में भी फील्डिंग चेक कर रहे थे कि कौन कहां पर किस मोर्चे पर है और कौन कहां पर किस मोर्चे पर क्या करेगा। यहां तक कि तेजस्वी यादव ने अपने विधायकों को, नेताओं को इतना सख्त निर्देश दिया था कि जब वो बैठक से बाहर निकल करके आए, मैं भी वहां पर मौजूद था, कई विधायकों से कोशिश की, कई नेताओं से कोशिश की कि वो कुछ बोले, लेकिन नपे तुले अंदाज में बोलते रहे। कुछ बयान देखिए। आरजेडी के नेता मनोज झा, मनोज झा बाहर निकल करके आए सबसे पहले और उन्होंने कहा कि बैठक बहुत सकारात्मक रही, हमारी अलग-अलग पहलुओं पर चर्चा हुई, बैठक में समकालीन राजनीति में चल रहे मुद्दों पर चर्चा हुई, बैठक में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव को निर्णय लेने के लिए अधिकृत किया गया है। मतलब जो फैसला लेंगे वो लालू प्रसाद यादव लेंगे। इसमें भी तेजस्वी यादव को बीच में नहीं रखा और लालू प्रसाद यादव पर सब कुछ छोड़ दिया गया। और इसीलिए उसके बाद में जो भी बाहर निकला उसने बात ही नहीं की, media से बात ही नहीं की। और उसके बाद में सुधाकर जब निकल करके सामने आए तो सुधाकर ने कहा कि कोई भी निर्णय राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद को लेना है, नीतीश कुमार और सरकार को लेकर के कोई चर्चा नहीं हुई, सरकार चल रही है और लोकसभा चुनाव को लेकर के चर्चा हुई। अब देखिए किस तरह से जो है वो माहौल यहां पर तेजस्वी के नेता बनाते हुए दिखाई दिए। मतलब कि किसी को जरा सी भनक तक नहीं लगने दो, अपना काम करो और इंतजार करो, इंतजार करो, वहां से विकेट गिरेगा तब उसके बाद में हम यहां से बैटिंग करना शुरू करेंगे। जब तक उधर से विकेट नहीं गिरता है, जब तक उधर से सिग्नल रेड नहीं होता है, हम अपनी तरफ से अपना मोर्चा नहीं छोड़ेंगे, अपने मोर्चे पर डटे रहो, यह साफ संकेत दे दिया गया। अब ऐसे में अगर आज इस्तीफा हो जाता, आज शाम को इस्तीफा हो जाता, तो खबरें क्या चलती? खबरें चलती कि नीतीश कुमार ने इस्तीफा दे दिया। और ये खबरें कल लोगों के जहन में तैरती रहती, क्योंकि नई खबर इसके बाद में कुछ आती नहीं। और कल अखबार की पहली खबर भी यही बनती कि नीतीश कुमार ने एक बार फिर से इस्तीफा दे दिया। सुबह सुबह लोग इसी बात को पढ़ते कि नीतीश तो फिर इस्तीफा देकर के चले गए। वही मिटिया मेट होना था, नीतीश कुमार की छवि जो है वही धूमिल होनी थी, इसलिए शॉर्टकट निकाला गया, चट मंगनी पट ब्याह। ये चट मंगनी और पट ब्याह का ऐसा फॉर्मूला निकाला गया कि media के अंदर इस्तीफे की खबर ही ना चले, media के अंदर एक लाइन की खबर आए कि नीतीश ने इस्तीफा दिया और साथ ही साथ समर्थन का पत्र सौंप दिया है। फिर उसके बाद में नए मुख्यमंत्री की शपथ लेंगे, वो खबर तुरंत की तुरंत आ जाएगी। और बताया जा रहा है कि कल शाम को चार बजे यहां पर नीतीश कुमार की शपथ होने वाली है और उस शपथ में बाकायदा जेपी नड्डा भी आ रहे हैं। लेकिन अभी भी पेच फंसा हुआ है, अभी भी आसान नहीं है, क्योंकि चिराग पासवान को स्पेशली बुलाया गया, चिराग पासवान को दिल्ली बुलाया गया, चिराग पासवान की आज मुलाकात हुई, स्पेशली उनकी मुलाकात होती है एक ही कमरे के अंदर अमित शाह के साथ में, और उसी कमरे में जेपी नड्डा मौजूद थे। चिराग पासवान ने बाकायदा उसकी फोटो ट्वीट की, यानी एक तरह से अपने समर्थकों को यह कहा कि हाँ, हम मान तो रहे हैं लेकिन हमें कुछ ना कुछ मिलेगा, ये हमें आश्वासन दिया गया है। क्योंकि चिराग पासवान के और नीतीश कुमार का छत्तीस का आंकड़ा है। जो विधानसभा का चुनाव हुआ था अभी पिछला, उसके अंदर भी यही कहा जाता है कि चिराग पासवान ने सिर्फ और सिर्फ जेडीयू को हराने के लिए, नीतीश कुमार को हराने के लिए उम्मीदवार उतारे और वहीं पर प्रचार किया, और इसीलिए जेडीयू तीसरे नंबर की पार्टी बन गई, तीसरे नंबर पर आ गई, पैंतालीस सीटें, पैंतालीस विधायक उसके आए।
दूसरी तरफ आज खबर निकल करके सामने आई जीतन राम मांझी की, और जीतन राम मांझी भी अपने खेमे के विधायकों से मुलाकात कर रहे हैं। लेकिन इस बीच में खबर निकल करके आती है कि मल्लिकार्जुन खड़गे ने मल्लिकार्जुन खड़गे ने मुलाकात की है नीतीश कुमार से फोन पर, लेकिन हो नहीं पाई। नीतीश कुमार को फोन मिलाया गया मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से, लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे को जवाब दिया जाता है कि मुख्यमंत्री बिजी हैं। सोचिए अब मल्लिकार्जुन खड़गे की क्या हैसियत है, क्या कद है, क्या राजनीति है, लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे को बात करने तक के लिए नीतीश तैयार नहीं हो पाए, या यूं कहें कि बात किस मुंह से करें, और इसीलिए फोन पर आ तक भी नहीं पाए। इसी बीच आज सुबह सुबह खबर आई थी कि लालू प्रसाद यादव ने खुद से नीतीश कुमार से फोन किया, पांच बार फोन किया, लेकिन नीतीश कुमार ने फोन नहीं उठाया। और इसी बीच में आज यह भी खबर आई कि अखिलेश यादव ने कह दिया कि आप इधर रहोगे, india गठबंधन में रहोगे तो आप मुख्यमंत्री बन सकते हो। लेकिन नीतीश कुमार के ऊपर ना जाने इस वक्त कौन सा प्रेशर काम कर रहा है कि नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री पद छोटा लग रहा है और bjp के साथ जाना बड़ा लग रहा है। क्या ये वाकई वही चीजें हैं जो लोग देख रहे हैं, या फिर ये जो लोग देख रहे हैं वो बहुत छोटी चीज है और कुछ बड़ी चीज नीतीश कुमार की फंस गई है और जिसकी वजह से ये पूरा घटनाक्रम हो रहा है? सवाल ये है, आप क्या सोचते हैं? और बिहार की राजनीति के ऊपर, बिहार के बदलते घटनाक्रम पर लगातार मेरी पैनी नजर बनी हुई है। जैसे जो भी update निकल करके सामने आएगा मैं तुरंत आप तक पहुंचाने का काम करूंगा। शेयर कीजिए इस खबर को, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है घंटी, उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।